So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे Ambuja Cement लिमिटेड के बारे में। So guys, Ambuja cement limited में अगर देखा जाए तो इस स्टॉक में बड़ा टारगेट मिल गया है और वही अगर देखा जाए तो पैसा डबल करने का यहाँ पर बड़ा मौका आपको मिलने वाला है। यहाँ पर गाइस अगर देखा जाए तो अडानी के खरीदने के बाद, अडानी ने जो एसएसी और Ambuja Cement को ख़रीदा है, उसके बाद जो हमें रैली देखने को मिली थी, उसके बाद स्टॉक यहाँ पर मन सा पड़ गया है। और वही गाइस अगर लेवल्स की बात करें तो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से अगर इसके सेटअप को समझा जाए तो बिल्कुल आपका पैसा यहाँ पर बन सकता है, क्योंकि यहाँ पर एक बुलिश पैटर्न बनता हुआ नज़र आने वाला है। तो गाइस ख़रीदने से पहले वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि Ambuja Cement में काफ़ी बड़े मोमेंटम्स आने वाले हैं आने वाले टाइम में। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के LATEST NEWS के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं Ambuja Cement के ऊपर। सो गाइस यहाँ पर बात करें Ambuja Cement लिमिटेड की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक ने आज कहाँ पे क्लोजिंग दी है। तीन सौ उनसत्तर रुपये के प्राइस पे स्टॉक क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया है। एक रुपये तक की बढ़त हमें इस शेयर में देखने को मिली है। 0.27% के हिसाब से जो मोमेंटम, जो इंक्रीमेंट हमें देखने को मिला है, काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। वही बात करें स्टॉक में किस लेवल पे ये शेयर ओपन हुआ था, तो यहाँ पर देख सकते हो तीन सौ इकहत्तर रुपये के प्राइस पे स्टॉक ओपन हुआ था। तीन सौ बहत्तर रुपये पंद्रह पैसे का हाई लगाया था। तीन सौ चौंसठ रुपये का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। बात करें मार्केट कैप की, 73.18 थाउजेंड करोड़ का स्टॉक का है मार्केट कैप। वही बात करें पी रेशियो तो 29.42 का पी रेशियो है और डिविडेंड देता है ये शेयर 1.71% के आसपास। तो बिल्कुल गाइस कंसिस्टेंसी के साथ स्टॉक रिटर्न दे रहा था, बट आज जो इसमें तेज़ी आई है वो हल्की सी कम है, क्योंकि कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग स्टॉक में हुई थी, तभी तो तीन सौ चौंसठ का लो है और उसके बाद भी स्टॉक ने तीन सौ उनसत्तर रुपये पे आके ही क्लोजिंग दी। अब बात करते हैं इसके लेवल्स की। सो गाइस लेवल्स को अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो Ambuja Cement लिमिटेड में आप देख सकते हो इस लेवल्स के बारे में पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। बिल्कुल एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न यहाँ पर बन रहा है और उसी के बेसिस पे स्टॉक में एक ब्रेकआउट मिला इस लेवल पे। ब्रेकआउट मिलने के बाद स्टॉक ऊपर गया, यहाँ पे स्टॉक ने रिटेस्ट किया और यहाँ से जा सकता है सीधा ऊपर की ओर। यहाँ पर अगर देखा जाए एज ए शॉर्ट टर्म बेसिस पे फोर आवर टाइम फ्रेम पर, तो यहाँ पर 388 का जो टारगेट है वो ईजीली यहाँ पर अचीव हो जाने वाला है। यहाँ पर तीन सौ अट्ठासी रुपये का टारगेट ईजी अचीव हो सकता है गाइस। वही अगर बात करें बड़े टाइम फ्रेम पर, तो बड़े टाइम फ्रेम पर आप इस लेवल को देख लो। इस लेवल को अगर आप देखोगे तो यहाँ पर स्टॉक में रेजिस्टेंस है, यहाँ पे स्टॉक में रेजिस्टेंस है और यहाँ पर है। यहाँ पर लगभग तीन बार स्टॉक को यहाँ पर रेजिस्टेंस मिला है और चौथी बार भी यहाँ पर रेजिस्टेंस मिल सकता है। बट यहाँ पर मेरी एडवाइस यही रहेगी कि जब तक इस लेवल को ये ब्रेक नहीं करता है, इस लेवल को अगर ये ऊपर की ओर ब्रेक नहीं करता है तब तक आप इसे इससे दूर ही रहना। अगर इसने इस लेवल को ब्रेक कर दिया तो यहाँ पर चार सौ चालीस रुपये तक तो स्टॉक में रैली आएगी आएगी। बट गाइस यहाँ पर काफ़ी टाइम पहले 286 के लेवल पे ही हमने बोल दिया था ख़रीदारी करने के लिए, और जिन जिन लोगों ने इस लेवल पे ख़रीदा होगा अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा। तो 286 के पीछे हमारा लॉजिक सीधा सा था, क्योंकि इस स्टॉक में अगर आप देखोगे यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से लगभग तीन जगहों से स्टॉक नीचे की ओर आया है और यहाँ से एक बड़ा मोमेंटम आया, रिटेस्ट किया स्टॉक ने और गया सीधा ऊपर की ओर। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर तगड़े रिटर्न्स की ओर ये शेयर बढ़ने वाला है आने वाले टाइम में। तो बिल्कुल भी।